मैंने हमेशा से अपने वीडियोस में बताया हुआ है कि ओवल्यूशन के दिनों में रिलेशनशिप प्लान करने से आपकी प्रेगनेंसी जल्दी से जल्दी रुक सकती है, क्योंकि बहुत सारे कपल एक ऐसी गलती करते हैं, उनको लगता है कि रिलेशनशिप प्लान करेंगे तो आपकी प्रेगनेंसी रुक जाएगी, लेकिन उनको यही नहीं पता होता है कि सही टाइमिंग को मेंटेन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप सही टाइमिंग को मेंटेन करते हैं, ओवल्यूशन के दिनों में रिलेशनशिप प्लान करते हैं, तो जाके आपकी प्रेगनेंसी कंसीव होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हाई होते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ ये कैसे पता चलेगा कि आपका वो सही समय कौन सा है, कौन सा सही समय को हम ओवल्यूशन का दिन मान सकते हैं, किस दिन आपके शरीर से अंडा रिलीज होगा, उसी टाइम पे रिलेशनशिप प्लान करने की आवश्यकता है। सबके बारे में आज इस वीडियो में डिस्कशन किया है। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे चैनल Twins My World पे बहुत बहुत स्वागत है। जब हम ओवल्यूशन को ध्यान में रखते हैं तो ओवल्यूशन का मतलब होता है कि शरीर में आपकी ओवरी से जब अंडा रिलीज होता है उस टाइम को हम ओवल्यूशन के दिन को मानते हैं। ये ओवल्यूशन का दिन सारी महिलाओं के लिए डिफरेंट होता है because सबकी मेंस्ट्रुएशन साइकिल अलग अलग होती है, सबके महीने आने का दिन अलग अलग होता है। किसी को 28 दिन पे पीरियड रिपीट करते हैं, किसी को 30 दिन पे, किसी को 32, 35, 40 दिन, सबकी टाइमिंग अलग अलग होती है, उसी हिसाब से आपका ओवल्यूशन भी चेंज होता है। तो जब ओवल्यूशन अगर चेंज हो रहा है तो आपके बॉडी में तरह तरह के संकेत आते हैं, वो भी सारी महिलाओं के डिफरेंट भी हो सकते हैं, लेकिन कॉमन कुछ ऐसे सिम्टम्स होते हैं जो कि महिलाओं को दिखाई देते हैं और वो उनको ओवल्यूशन के टाइम पे ही फील होता है। तो अब ये ओवल्यूशन के दिनों में क्या ऐसे संकेत होते हैं, तो सबसे पहला जो संकेत, जो सबसे बेसिक सा संकेत होता है, वो होता है म्यूकस के डिस्चार्ज में होना। यानी कि आपका जो म्यूकस होता है उसकी डिस्चार्ज होती है, आपके प्राइवेट पार्ट से कुछ ऐसे डिस्चार्ज होते हैं जो कि बिल्कुल नॉर्मल डिस्चार्ज हैं, इसके अंदर कोई भी फाउल स्मेल नहीं होती है, किसी तरह की आपको इन्फेक्शन या इचीनेस नहीं होती है, क्योंकि अगर आपको इचीनेस हो रही है, इन्फेक्शन हो रही है, आपके डिस्चार्जेस का कलर भी बिल्कुल अलग सा है, ग्रे है या फिर ग्रीन है, तो आपको समझ जाना चाहिए कहीं ना कहीं आप यूटीआई की, की शिकार हो सकती हैं, यानी कि यूरिन ट्रैक्ट इन्फेक्शन आपकी बॉडी में हो सकता है। लेकिन ये डिस्चार्जेस बिल्कुल नॉर्मल हैं, यानी कि बिल्कुल चिपचिपा सा डिस्चार्ज कह सकते हैं। म्यूकस के डिस्चार्ज को बिल्कुल अलग अलग तरीके से जांचा जा सकता है, डिपेंडिंग अपॉन कि महिला किस तरह की वाटर की इंटेक ले रही हैं। अगर बहुत ही ज़्यादा आप पानी को इग्नोर करती हैं, बहुत अच्छी तरह से पानी का इस्तेमाल नहीं करती हैं, तो मे बी आपके म्यूकस का जो डिस्चार्ज है वो आपको कम बने। लेकिन अगर आपकी बॉडी पूरी तरह से हाइड्रेटेड है तो सही टाइम पे ओवल्यूशन के आपके म्यूकस का डिस्चार्ज होगा, आपको एक तरल पदार्थ रिलीज होगा और उस तरल पदार्थ में आप ये सोचिएगा कि किसी भी तरह के फाउल स्मेल आपको नहीं होंगे, बिल्कुल नेचुरल हेल्दी सा अगर डिस्चार्ज होगा तो वो आपके ओवल्यूशन का संकेत होता है। वो इस वजह से होता है क्योंकि जैसे ही महिला ओव्यूलेट करती हैं उनकी बॉडी में जब अंडा रिलीज होता है उस टाइम पे एग वाइट की कंसिस्टेंसी जैसा अगर आपको डिस्चार्ज दिखाई दे रहा है तो ये डिस्चार्जेस भी आपके ओवुलेशन के संकेत होते हैं। तो ये ओवुलेशन के संकेत को आपको समझना है और इसी टाइम पे रिलेशनशिप भी प्लान करनी है। और आप ये देख करके काफ़ी ज़्यादा हैरान भी हो जाइएगा कि जिस समय आपका ये डिस्चार्ज आता है उस टाइम पे आपकी लिबिडो भी हाई होती है। तो डिपेंडिंग अपॉन कि सबकी मेंस्ट्रुएशन साइकिल बिल्कुल अलग अलग है, उसी हिसाब से आपका ये दिन भी चेंज होता है, यानी कि ओवुलेशन का दिन है वो चेंज होता है और उसी टाइम पे आपको रिलेशन रखने की भी इच्छा करती है। अगर आपकी लिबिडो बढ़ी हुई सी आती है, रिलेशन रखने की इच्छा करती है, तो डेफिनेटली ये आपका ओवुलेशन का टाइम है और इस टाइम को आपको ज़रूर ध्यान में रखना है और 12 से 24 घंटे के अंदर अंदर रिलेशनशिप प्लान करना है ताकि आपकी प्रेगनेंसी जल्दी से जल्दी रुक जाए। होपफुली इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर शेयर और सब्सक्राइब करें। मुझे इंस्टाग्राम पे और फेसबुक का जो मेरा पेज है उसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching Twins My World.